आज के ये वीडियो के अंदर आपके साथ डिसकस करने वाला हूँ mutual fund, SIP और stock के बारे में already मैंने SIP के calculations के उपे एक अच्छा लंबा खासा वीडियो बना करके upload किया है लेकिन फिरी बहुत से लोगों के call आये, personally मुझे message आये कि अभी भी इसके अंदर बहुत ज्यादा confusion है तो कैसे इसको result किया जाए तो आज के ये वीडियो के अंदर में आपको बहुत ही ब्रिम और बेजिक तरिके से आपको explain करने वाला हूँ क्या है, exactly mutual fund क्या है, SIP क्या है, और stock market क्या है और ये साथी चीज़ों में difference क्या है और अच्छी चीज हमारे लिए कौनसी चीज बेश है और कौनसी चीज के अंदर हमीं invest करना चाहिए, ठीक है तो सबसे पहले मैं बात करू, stock market के बारे में stock market के अंदर, market के अंदर बहुत सारा इसका crazy चल रहा है जितने भी लोग market के अंदर नए नए आ रहे है, सबके सब अपनी income और अपनी earning बनाने के लिए stock market के अंदर जा रहे है, जितने भी लोग आ रहे है जो भी नया बंदा देखा, किसी को पता चलो, मुझे एक side income बनानी है या market इतना बड़ा है, कि आपका जो knowledge है, वो market के comparison में कम हो जाता है और market क्या करेगा, आपको खा जाएगा, definitely खा जाएगा अगर आपके पास अच्छा खासा knowledge है भी तो आपके पास इतना अच्छा खासा fund नहीं होगा कि market की situation और market के trend के साथ में आप अपने fund को manage कर पाऊ अभी recent आप में देखा अड़ानी के सारे sales नीचे गीर है समझ वे समझो के बहुत सारे reports के अंदर ये बताया जा रहा है कि 16,000 करोर से ज्यादा का अड़ानी का loss हो जुका है और अड़ानी ने अभी अपना FPO भी कैंसल कर दिया अब अड़ानी एक well established empire है बहुत ही अच्छी खासी market के अंतर उसकी reputation है fundamentally strong होने के बात भी कोई company अगर घिर सकती है बागी companies का तो हम बात ही नहीं कर सकती सो आपके पास knowledge है stock market का फिर भी अगर आप लोग stock market में जाना चाहिए आप लोग इन stock market अंतर पैसा invest किया लेकिन कही न कहीं पे मेरे इसाब से आपका पैसा definitely market खा जाएगा क्यों यह तो knowledge है लेकिन market बहुत बढ़ा है आपके उपे बहुत सारे market को operate करने वाले manage करने वाले और market को manipulate करने वाले बहुत से लोग बैठ है कहीं न कहीं पे आपका पैसा चला जाएगा यह मेरा मानना है ठीक है knowledge होने के बात भी चला जाएगा और आप एक अच्छी डेवन्यू जेनरेट नहीं कर पाओगे सेकर्ली स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए आपके पास knowledge के साथ experience और अच्छा कासा फंड भी होना चाहिए एक हज़ार दो हज़ार या पांस हज़ार से मार्केट में भूस नहीं सकते पांस हज़ार लेके मार्केट में बूसे पता चला एमर है वैसी बड़ी स्टॉक मार्केट में जांगुस नहीं सकते बाइचान सले गए आपके पास यतना फंडिंग नहीं है कि मार्केट के साथ आप अपने फंड को और अपने पोर्टफोलियो को मैनेज करो ठीक है और यह बहुत ज्यादा कॉंपलिकेज़ है और कितने लोग ऐसे भी होता जिनक सिस्टमाटिक इन्वेस्टमेंट प्लान अगर SIP और मुच्छेफन क्या है SIP मतला सिस्टमाटिक इन्वेस्टमेंट प्लान आप मंथली बेजिस पे पैसे इन्वेस्ट कर सकते हो ठीक है आपका जितना भी पैसा है आप उसको मंथली बेजिस के पैसे के आप लगा सकते हो और जिसके अगर आपको minimum amount लगाना है तो यह SIP एक middle class जिनकी monthly income कम है, कम पैसे कमाते हैं और वो अपना और अपनी family का future secure करना चाहते हैं, उनके लिए SIP है अब mutual fund क्या है, जो पैसा आप SIP में लगा रहा है हो वही पैसा आपका जाएगा mutual fund में, ठीक है mutual fund मतलब SIP, mutual fund में invest करने के दो तरीके हैं, पहला तरीका तो यह है कि आप जितना भी पैसा SIP में, SIP मतलब systematic investment plan आप monthly business पर पैसा invest करोगे, दूसरा एक mutual fund का मतलब क्या होता है, कि आपके पास 5 लाग परे हैं, आपने सीधा mutual fund में एक साह में दाल दिया, that is known as the lump sum amount आपने एड कर दिया, जन्रली किसी के पास 5 लाग तो होंगे नहीं, और अगर 5 लाग है तो SIP में mutual fund में क्यों दालेगा, जाय करके business नहीं करेगा, तो यहाड में एक साल, दो साल में पैसा पल हो जाये, तो based mutual fund में investment करने का based option क्या है, आपके पास SIP, हर मही ने 500-500 रुपे, 1000 रुपे, एक अच्छा mutual fund find out करके उसके अंदर add करो, guaranteed अगर आप 20 साल तक 500-500 रुपे add करते हो, तो I guarantee it कि आपको एक करोर से ज्यादा का amount 20 साल के बाद मिले गा, एक government employer, सरकारी job करने वाल अगर retire होता है, तो सरकार उसको ज्यादा से ज्यादा कितना fund देती है, 20 लाग, 25 लाग, 30 लाग fund प्रुवाइड करते है, ठीक है, रिटायर हो गया बंदा, उसको बस 15-20 लाग दे दो, उसको retirement fund दे दो, उसका पीशे वाली जितनी मिला है, 50-70 साल के बाटी जो लाइड हो, तो एक retirement वाले बंदे को ज्यादा से ज्यादा 20-25-50 लाग मिल सकते हैं, अगर आप SIP के अंदर 500 रुपीज एड करते हो, पर मन्त बेजिस पे, तो आपको 20 साल के बाद, retirement, 7 साल के बाद, 57-59, 60 यर के बाद, 60 यर की एस के बाद, आपका retirement होता है, तब जाके आपको 20-25 amount मिलेगा, उसका calculation कैसे करना है, already videos मैंने बनाया है, जाकर के देखो, आप अपने इस साब से calculate करो, आपको हमाँ पे सारा figure मिल जाएगा, कि मैं 500-500 लुपी अगर add भी करता हूं, तो total मेरा amount कितना होता है, और उसके उपे मुझे कितना benefit मिलेगा, हर चीज मैंने explain के, ठीक है, now, यह तो हो गया, इस SIP केंदर investment करने का, हर साला 500-500 लुपी SIP केंदर add करो, और आपको 10-15-20 साल के बाद आपको वो पैसा return मिलेगा, बहुत एक या दो गुना नहीं, कहीं गुना ज्यादा multiply होके compounding return मिलेगा, compounding return मतलब इस बार अगर आपने 10,000 लुपी पांस हजार उसक 35 हो गया, तो next year उसके अगले साल 35 पे return मिलेगा, तो करीब आपके 4-5 लाग रुपी आप 20 साल के अंदर invest कर पाओगे, और 4-5 लाग के अगेंस में आपको एक करोर से ज्यादा का amount SIP या mutual fund से मिलेगा, यह तो investment की सारी चीज़ आप इसके benefits क्या है, stock market में न जाके mutual fund में जान करते हो, जिनके पास अच्छा खासा पैसा है, वो bank में अप्टी करेंगे, ठीक है, fixed deposit, आपके पास 5 लाग है, 2 लाग है, अपने जाकट के bank में डाल दिया, उसके कुछ रूल से, एक साल या पांच साल का जो time उससे पहले आप पैसा withdraw नहीं कर सकते, अगर आपने 5 लाग 5 सा जाल से पहले, उसके time period से पहले withdraw किया, तो समझ दो कि उसके benefit हो आपको नहीं मिलेगा, सबसे बड़ी जीज, ज्यादा से ज्यादा bank आपको कितना person return लेता है, 6% और अगर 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 लेटेस्ट, 2023 जी बात कर तो, कोई-कोई bank 6.5 या 7% return maximum FD पे आपको 7% return मिलेगा, उसकी comparison में, mutual fund में आपको 23%, 23%, 24%, 25%, 30% तक का आपको return मिलता है, वो भी compounding return मिलता है, तो आपका पैसा बहुत ज्यादा दबल हो जाता है, ठीक है, Secondly, सबसे बड़ी जीज़ आपके साथ में discuss करो, यह एक सबसे बड़ा benefit आपका जितना भी पैसा आपने लगा करके रखा है, जितना भी पैसा आप FD में डालोगी, जितना पैसा आपने FD में जमा किया है, वो आपको specific time period के बाद मिलेगा, उससे पहले आप withdraw नहीं कर सकते है जाने से आपको 6% का return मिलेगा, अब आते है mutual fund, mutual fund में क्या है, आपने जितना भी पैसा डाला है, जितना भी पैसा आपके बैंक अकाउंट में जाएगा, ठीक है, यह पहली चीज़, सबसे बड़ा किया है, आपने जितना पैसा deposit किया है, SIP में mutual fund में, यू can withdraw anytime, कभी भी वह पैसा आप ले सकते हो, पहली चीज़, दूसरी चीज़, एक और चीज़ होती है, कि बैंक में या post office में, कहीं पे भी आपने देखा होगा, एक और option होता है, recurring deposit, कि आप 10 महीने, every month, 500-500 याज़ करो, लेकिन recurring deposit में भी आपको पैसा कभी withdraw नहीं कर सकते, उसका time period आपने जो 5 साल के लिए चूज किया है, या 10 साल के, उससे पहले आप पैसा withdraw नहीं कर सकते, secondly, आपको every month 500 याज़ देने होंगे, अगर आप नहीं दोगे, लेट करोगे, तो penalty लगेगी, आपका नुकसान है, mutual fund में क्या है, इस बार आपने 500 एड किया, second time आपने 500 ए पैसा नहीं दोगे, ठीक है, उसके बाद वाले मंधी पे अगर आपको पैसा नहीं आड करना है, कोई tension नहीं, समझों मैंने 500 एड करना है, उसके बाद मेरे पास 5, 6, 7, 8 महीने तक मेरे पास पैसा नहीं आया, कोई tension नहीं लगेगी, कोई extra charges नहीं लगेंगे, कोई hidden charges नहीं ठीक है, और आपने जो पैसा डिपोजित किया है, मिचल फंड में, एसाइप में, वो 100% सेफ रहेगा, आप अचो कभी भी विड्रॉ कर सकते हो, ठीक है, यह सबसे बड़ा advantage है, कभी भी अगर आपको in between जरूरत रहती है, कि मेने अब भी तक के 50,000 या एक लाख मेरा deposit हुआ है, अब मुझे urgently required है, 10,000 निकालना है, उसमें से 10,000 भी निकाल सकते हो, पूरे amount भी निकाल सकते हो, जितना आप निकालना है, आप अपने हाट से, अपने घर से, अपने फंड से, विड्रॉन से विड्रॉ निकाल सकते हो, आपको ना कोई bank की विजिट करने के जरूरत है, ना आपको कोई post office में जाने के जरूरत, ना आपको कोई form fill up करने के जरूरत है, वो सारा आपके mobile आपके application से विड्रॉ हो जाएगा, जो के FD में, recurring FD में, fixed deposit में, या कोई आपने LIC का, या कोई odd companies का, कोई bank का, आपने life insurance या कोई ऐसा plan लिया, जिसके अंदर आप पैसा mutual fund के अंदर आप 100% safe, ठीक है, तो आप कभी भी पैसा दालो, पैसा कभी withdraw कर सकते हो, आपको जितने time period के लिए रखना है, आप उतने time period के लिए पैसा mutual fund के अंदर add कर सकते हो, समझो के मुझे 10 साल लगा, मैंने 10 साल लगाया, मैंने अपको कोई time fix ने, मैंने 30-30 years का, मैंने time तो किया है कि मैंने स्टार्ट किया अब मुझे दूसरे ही महिने पैसे की जरुड़ा थे तो मैं पैसे वीड्रो कर सकता हूं नहीं चाहिए थर्टी यर्स तक उसको कंटेन्यू कर सकता हूं गैरंटी आपको 25-30% रिटर्न आप एक साल पर यह या पर थ्री यह अर्ण कर सकते ह अगर आपने 4-5 लाग लिए आपके 20 साल के अंदर वहां पर डिपोजित होते हैं उसकी कंपेरिजन में मुझेर फंड आपको कम से कम एक करो से ज्यादा कामाउंट देगा उसका कैलकुलेटर होता है कैसे उसको कैलकुलेट करना कि मैं कितने दालूंगा कितने साल तक अगर वीडियो मैंने प्लेट के अंदर इंवेस्में प्लेट के अंदर मैंने दाल के रखा है वहां पर जाओ और उसको स्टॉडी करो पुरा वीडियो जो आपको जारा क्लिया रिटिकिशन आजाएगा सेकनली स्टॉक मार्केट में और मुचल फंड में क्या डिफरेंस है मुचल फंड में क्या है बहुत सारे बड़े बड़े फंड ऑपरेटर्स के जो हाई क्वालिफाइड अच्छा खासा एक एक्श्पीडियेंस होता है मार्केट का अच्छी खासी उन लोग ने पढ़ाई की होती है और डिफरेंट डिफरेंट मल्टिनेशनल कंपनेश यह लोग आपके पैसो को मैनेज करेंगे आप खूड मैनेज करने जाओगे तो डेफिनिटली जहां तक मेरा एक्स्पीरियंस है मार्केट आपका पैसा खा ही जाएगा स्टर्टिंग पीरेड ने आपको लोगे कि मैंने पांस हजार देस हजार कमा लिया लेकिन एक टेम पर आपके पैसे को मैनेज करेंगे तो यह लोग आपके पैसे को मैनेज करेंगे मुचल फर्म में पैसा लगेगा आपका ओवरल तो स्टॉक मार्केट में ही जाएगा लेकिन वह आप डाइडेक्ट नहीं करोगी वह लोग क्या करेंगे वह लोग आपका पैसे स्टॉक मार्केट में लगाएंगे और वह को यह कंपनी में नहीं दर्स पंदरा कंपनी का एक लिस्ट होता है उसके अंदर सेक्टर वाइज परसंटेज वाज उसको डिवाइट करके दखतें कि कभी भी मार्केट के अंदर प्लस माइज या क्रेस हो जाएटा आपका फंड बैलेंस रहे बहुत ही सेफ बहुत ही अच्छी आउटस्टेंडि अच्छी ने बताओ मेरे कॉंटेक्ट नंबर पर कॉल करो चैनल के अब आउट केंदे मेरा कॉंटेक्ट नंबर मेरे मेल आइडी है मुझे मेल करो मैसल करो कॉंटेक्ट करो डेफिनिटल हम आपकी हेल्प करेंगे ठीक है थोड़ा कंफूजन वारी जो चीज थी आपके झायर वारी छ न गो है यह करो कैंदेग्ट चैनल करो चैनल की है, बाले कियुक्ट ना ह्कुटॉढ आपके ।ापके सथे का नुटा कॉंटृ ना भ क्या आउटैक्ट पार में, झाल झाल